अमरिच सर में 25 माए को एक अज्यात व्यक्ति की लाश अमरिच सर की किसी आफिस के पास मिली थी जिसके उपर शक होने के बाद फुलिस के द्वारा उसकी जांच करवाई गई वहीं पोस्त मातम में उस व्यक्ति के सेर पर चोड के निशान देखे गए थे पुलिस को इसके पीछे हत्या का शक जाहिर हुआ उन्हाने बारीकी से जांच की तो उनको पता चला कि सरदार गुर्पाल सिंग और फकाका थथा पंडित दर्शनलाल जो की गोल्डी के दोस्त हैं उसको अपने साथ लेकर गए थे वही पुलिस ने बताया कि उनके दवारा मात्र पांसो रुपई के पीछे लेकर जगड़ा हुआ जिस कारण उन दोनों ने उसको डंडे के साथ पीड़़ड कर उसका खून कर दिया वही इन दोनों दोशियों को गिरफ़तार कर लिया गया है पलिस ने बताया कि इन दोनों ने कबूल किया है कि ये तीनों निशे के आदी थे तथा इसी के चलते उनके द्वारा गोल्डी का खून किया गया था वहीं धारा 302 के तहट मामला दर्ज कर लिया गया है और उनके खिलाफ कारवाई की जा रही है पोस्ट माटम तो बाद जड़ा है इस दे सिर्दे विच सट लगी दसी गई जिस्तों बाद थाड़ा रामबाग बिखे मकबूल गुरा जिजदी के फाई आर रामबाग बिखे हों दिया दर्ज ओथे फाई आर नंबर 87 अंडर सेक्शन 302 दर्ज कीती गई दुराने तफ तीज जड़ी है एक गाल सामने आई कि गोल्डी जड़ा है एक शराब दे ठेकेदार को ले काम कारते हैं इस दे नाड़ इस दे दो साथी जड़ा की गुरपाल सिंग और फकाड़ा और पंड़त दर्श पाई कलते ते इनने नशाव गएरा कीता ते नशाव गएरा करन तो बाद ही आपस दे विचिना दी नशे कारण ही लड़ाई होगी उसे लड़ाई दोरान जड़ा है काले ने गोल्डी नो डंडे देनाल सिर्थ वदा वार कीता अधे इसे लड़ाई दोरान उस दी मौप पैसे अगाल सामने आई है कि पैसे थुड़ा यारा ना दोरा सिर्थ पांच पेशिए लड़ाई है जिड़ा है नशे कारण दे आपस लड़ाई होई है तो उसे कारण जड़ाई दोरान काले वलों डंडे नाल जड़ा है वार किता गया जिस दो रहनों ती मोटू